अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to sweet and spicy.
आज हम बनाते हैं kaleji barbecue.
Barbecue kaleji बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये कलेजी ली है, ये हाफ़ के जी है। ये देखिए, ये कलेजी के पीसेस जो है कट करके साफ़ करके रखे हैं। इसको साफ़ कैसे करना है इसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आ, मैंने एक दूसरे वीडियो में जिसमें दिल कलेजी गुर्दे कैसे बनाना है उसके अंदर अच्छी तरीके से बता दिया है कि इसको कैसे क्लीन करते हैं। उसके बाद जो है मुझे इसके अंदर कुछ मसाले चाहिए, जैसे यहाँ पर two teaspoon red chilli powder लिया है, वन टीस्पून धनिया पाउडर है, half teaspoon Garam masala powder है, half teaspoon Jeera powder है, half teaspoon turmeric powder है और half teaspoon जो बीच में है वो Chaat masala है। One teaspoon ginger garlic paste है और एक Lemon मैंने यूज़ करना है। नमक जो है वो ज़रूरत के हिसाब से डालना है। अब मैंने एक बड़े बोल में ये कलेजी वगैरह जो है ये सब डाल दिया है। उसके बाद उसमें ये Ginger garlic paste डाल देते हैं। ये सारा मसाला जो है ये भी डाल देना है। इसके ऊपर हमने नमक डालना है और उसके बाद उस पर Lemon भी स्क्वीज़ कर देते हैं। इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको मैंने तकरीबन 10 से 15 मिनट इसको जो है मैरिनेट करके रख देते हैं। उसके बाद इसको हम बारबेक्यू करेंगे इंशाल्लाह। Kaleji barbecue करने के लिए जो स्टिक मैंने इस्तेमाल करना है वो मैं आपको बता दूं, ये पतली पतली स्टिक्स हैं ऐसे, ये मैंने इस्तेमाल करना है। इसको जो है मैंने पानी में डालकर रखना है ऐसे 10 से 15 मिनट या तकरीबन आधा घंटा, ताकि ये थोड़ा सा पानी में फूल जाए। और फिर जो है जब हम इसके ऊपर कलेजी लगाएंगे और उसको फिर हम जब grill करेंगे या बारबेक्यू करेंगे तो उस वक्त जो है वो पक जाती है और थोड़ी साइज़ उसका रिड्यूस हो जाता है, तो फिर खाते वक्त जो है कलेजी लकड़ी पर चिपकती नहीं है। अब ये कलेजी जो है मैरिनेट करके आधा घंटा हो गया है। अब मैं क्या कर रही हूँ, इसके अंदर थोड़ा सा मैंने तेल डालना है, वन से टू टेबल स्पून तेल डालना है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये लकड़ियां भी जो है पानी में मैंने भिगा कर रख दी थी आधे घंटे पहले। अब मैं इसको इस्तेमाल कर सकती हूँ। मैंने एक लकड़ी लेकर इसके ऊपर ये जो है कलेजी का एक टुकड़ा लेकर स्कीवर्स इसको ऐसे बनाना है और एक एक पीस ऐसे इसके ऊपर लगाते जाना है। बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा नज़दीक भी नहीं रखेंगे, ऐसे बस हमने रखना है।
आइए अब हम ये कलेजी को बारबेक्यू करते हैं। यहाँ पर हमने एक griller जला लिया है, बारबेक्यू स्टैंड जिसको कहते हैं, उसके अंदर कोयले जला दिए हैं। अब हम उसके ऊपर एक एक करके ये कलेजी रखेंगे।
हर दो मिनट के बाद हम उसको टर्न करेंगे और चेक करेंगे कि ये पकी है या नहीं। इसको टर्न करते जाएंगे और चेक करते जाएंगे। अब तकरीबन चार से पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि ये कलेजी तकरीबन तैयार है। इसके कलर से नज़र आ रहा है कि ये तैयार हो गई है। अब हम इसको देखेंगे, सारी कलेजी चेक करेंगे और एक के बाद एक हम इसको निकालते जाएंगे। ये एक एक करके हमने सारी कलेजी निकाल ली है। मैं आपको बता दूं, ये देखिए ये कितने अच्छे से तैयार हो गई है कलेजी, एकदम अच्छा टेक्सचर आ गया है और बहुत अच्छी नज़र आ रही है। आइए अब हम इसको स्टिक पर से निकालते हैं। स्टिक से निकालने के लिए बहुत आसान है, एक टिश्यू पेपर या कोई कपड़ा लेकर इसको पकड़ना है और लकड़ी को बस खींच के निकाल देना है। ये आसान इसलिए है क्योंकि हमने इसको शुरुआत में पानी में भिगा कर रखा। ये बहुत मज़ेदार, बहुत चटपटी Kaleji barbecue खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसको घर पर बनाइए, ईद उल अदा पर बनाइए या कभी भी बनाइए, जब दिल करे तब बनाइए, फ्रेश कलेजी से बनाइए, ये बहुत मज़ेदार है। ये बहुत मज़ेदार Kaleji barbecue आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए।
रेसिपी कैसी लगी कमेंट ज़रूर कीजिए। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और स्वीट एंड Spicy को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।